हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में scalping trading strategy बताने जा रहा हूं, जिसके जरिए आप इंट्राडे ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं। और scalping trading strategy में हमें मल्टीपल ट्रेड लेना होता है बैक टू बैक, तो इसके लिए हमें इंडिकेटर का इस्तेमाल करना होता है। तो आज जो मैं आपको scalping trading strategy बताने जा रहा हूँ, उसमें हम जो इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं वो है आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज EMA। इसको आप यहाँ पे इंडिकेटर पे जाके आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे, या फिर जिस भी ब्रोकर में आपका Demat account है वहाँ पे भी आप इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस करना, सबसे पहले आपको EMA add करना, उसके बाद आपको इसके सेटिंग्स में जाना। जब आप इसके सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पे आपको लेंथ 5 कर लेना, उसके बाद सोर्स आपको दिखेगा, इसको क्लोज कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे मेथड में SMA करना और इसका भी लेंथ आपको 5 कर लेना, यानी EMA और SMA दोनों का लेंथ आपको 5 करना। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टाइल में जाना है और EMA का जो कलर है आपको व्हाइट करना और जो सूदिंग लाइन दूसरा दिख रहा है उसका कलर आपको रेड कर लेना है। बाकी और कुछ ज़्यादा नहीं करना, यहाँ पे ओके कर देना। उसके बाद आपको दो लाइन यहाँ पे दिख जाएगा, एक व्हाइट और दूसरा रेड। तो उसके अलावा यहाँ पे हमने वॉल्यूम भी ऐड किया है। वॉल्यूम में भी आपको थोड़ा बहुत चेंजेस करना होगा। क्या चेंजेस करना है, सबसे पहले आपको वॉल्यूम ऐड करना और इसके भी सेटिंग्स पे जाना। जब आप इसके सेटिंग्स पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको इनपुट पे जाना और यहाँ पे आपको MA length 20 करना और MA length अगर नहीं दिख रहा होगा तो वॉल्यूम MA आपको दिख रहा होगा, इसको आपको इनेबल करना। पहले डिसेबल होगा, इसको इनेबल करेंगे, उसके बाद वॉल्यूम लेंथ दिखेगा और यहाँ पे आपको 20 डालना, यानी पीरियड 20 लेना है। फिर आपको यहाँ पे ओके कर देना है। तो यहाँ पे आपका इस तरीके से वॉल्यूम दिखेगा और इस पे आपको एक वाइट लाइन या फिर कोई दूसरा कलर का भी लाइन दिख जाएगा। तो बाकी यही सारे सेटिंग्स करने हैं इंडिकेटर में। अब इसके बेसिस पे हम ज़बरदस्त scalping trading strategy फॉर्म करेंगे, जिसके बेसिस पे हम आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं, मल्टीपल ट्रेड हम बैक टू बैक ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ जुलाई के डेट से ले रहे हैं और आज जो डेट है आपका वो है फोर्टीन्थ जुलाई, यानी इस 14 डेज में जितने भी ट्रेडिंग सेशंस हुए हैं उसमें अगर हम स्कैल्पिंग के बेसिस पे trading strategy फॉर्म करते हैं, इन सारे इंडिकेटर के बेसिस पे अगर हम scalping trading strategy use करते हैं तो ये कितना सक्सेस होता है और कितना सक्सेस नहीं होता वो हम यहाँ पे एनालाइज करते हैं। तो ये स्ट्रेटजी क्या है, इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग कैसे इनिशिएट करेंगे, चलिए वो समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देखना है कि व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे आए। जब ऐसा होगा तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और जब व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर जाएगा तो वहां पे हम क्या करेंगे, बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। तो देखिए व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे कब आया, आपका इस पॉइंट पे व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे आया तो ये मेरा सेलिंग पॉइंट बन जाएगा। लेकिन इसके बाद हम दूसरा कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे, जब कैंडल आपका दोनों रेड लाइन और व्हाइट लाइन को क्रॉस करके नीचे आ जाएगा तब यहाँ पे हम सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए ये जो कैंडल है रेड वाला, थोड़ा सा इसको मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब देखिए आपका विजिबिलिटी थोड़ा सा सही हुआ होगा। ये जो कैंडल है रेड वाला, ये कैंडल, ये कैंडल क्या किया, रेड और व्हाइट दोनों लाइन को ब्रेक करके नीचे आया। तो ये कैंडल क्लोज होने के बाद अगला कैंडल जो भी बनेगा इस पर्टिकुलर लेवल पे हम क्या करेंगे, सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। उसके बाद इससे ऊपर जो भी पैटर्न फॉर्म हुआ उसका जो भी हाईएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, यानी ये हमारा यहाँ पे एसएल हो जाएगा। यहाँ पे हम सेल करेंगे और यहाँ पे जो हम सेल कर रहे हैं लगभग 2260 करीब सेल कर रहे हैं। और यहाँ पे प्राइस आपका ऑल the way नीचे साइड की तरफ आया, नीचे साइड की तरफ आने दीजिए। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, एसएल हमने पहले ही डिफाइन कर लिया, एंट्री पॉइंट यही हमें वेल डिफाइन करके दे दिया। अब हमारा एग्जिट क्या होगा, यानी टारगेट प्राइस हम कहाँ बुक करेंगे। उससे पहले एक और कंफर्मेशन आपको लेना है, वो कंफर्मेशन क्या है, हमने वॉल्यूम को भी ऐड किया है। तो इस कैंडल पे देखना है कि वॉल्यूम आपका ये जो व्हाइट लाइन है या फिर कोई भी कलर का लाइन दिख रहा होगा उससे ज़्यादा होना चाहिए, यानी वॉल्यूम आपका प्रीवियस 20 पीरियड में जितना एवरेज है उससे ज़्यादा वॉल्यूम होना चाहिए। और यहाँ पे वॉल्यूम है तो हमें वॉल्यूम की तरफ से भी कंफर्मेशन मिल रहा है, तो यहाँ पे हम सेल पोजीशंस लेंगे। अगर वॉल्यूम की तरफ से कंफर्मेशन नहीं मिलता, यहाँ पे वॉल्यूम आपका व्हाइट लाइन से नीचे रहता तो हम क्या करते, सेल साइड की तरफ नहीं जाते। ये कंफर्मेशन भी आपको चेक करना है। उसके बाद यहाँ पे हम टारगेट प्राइस के लिए बात करते हैं। तो टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा दो चीज। सबसे पहले अगर आपका रेड लाइन और व्हाइट लाइन ट्रेड लेने के बाद मिक्स हो जाता है, ज्वाइन हो जाता है, तो आपको यहीं पे एग्जिट कर लेना है, ठीक है। चाहे आप बाई किए हो उसके बाद भी व्हाइट लाइन और रेड लाइन दोनों एक साथ मीट होता, क्रॉस करे या ना करे, अगर मीट हो जाता है या मीट होता हुआ दिखता है तो हम वहां पे प्रॉफिट बुकिंग करना प्रेफर करें, यानी जो भी हमने पोजीशंस लिया है उससे बाहर निकलने के बारे में सोचेंगे। तो हमने यहाँ पे जो सेल किया था लगभग आपका 2260 करीब यहाँ पे हमने सेल किया था। और ये जो चार्ट है आपका एस आर एफ लिमिटेड का चार्ट है। और टाइम फ्रेम भी आपको देख लेना, जनरली हम जो स्कैल्पिंग में यूज़ करते हैं 5 मिनट या फिर उससे लोअर टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं, तो आप 5 मिनट या फिर इससे नीचे का कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं। 5 मिनट से ज़्यादा टाइम फ्रेम प्रेफर मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे स्कैल्पिंग फिर उसके बाद उतना पावरफुल नहीं रह जाएगा, ट्रेड कम मिलेगा और उतना वो सटीक नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे और एग्जिट जो हम कर रहे हैं वो लगभग आपका 2150 के करीब एग्जिट कर रहे हैं, यानी लगभग यहाँ पे मुझे 110 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। परसेंटेज वाइज देखें तो लगभग मुझे यहाँ पे 5% का प्रॉफिट मिल गया इंट्राडे में, वो भी आपका कुछ मिनटों में ही। उसके बाद अब यहाँ पे हमें वापस से क्या करना, हमने एक पोजीशंस एग्जिट किया, अब हमें बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना है। तो बाई साइड की तरफ पोजीशंस कब इनिशिएट करना, उसके लिए हम वापस से क्राइटेरिया सेट करेंगे। हम एग्जिट होने में क्राइटेरिया सेट नहीं करेंगे। अब देखिए क्या हुआ, ये कैंडल आपका क्या किया, दोनों रेड लाइन और व्हाइट लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला और ऑलरेडी यहाँ पे व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकल चुका है। तो देखेंगे यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा है या नहीं है। यहाँ पे देखिए वॉल्यूम व्हाइट लाइन से नीचे है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाय पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये कैंडल भी थोड़ा बहुत आपको ऊपर गया, यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है, इसलिए यहाँ पे भी हम बाय पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने वॉल्यूम को ऐड किया और वॉल्यूम में 20 पीरियड का हमने एवरेज लिया। इसके बेसिस पे यहाँ पे जो ट्रैप बिछाया गया था स्कैल्पिंग ट्रेडर्स के लिए, इस ट्रैप से हम क्या हो गए, इस ट्रैप से हम बच सके और यहाँ पे हम जो लॉस हो सकता था उस लॉस को यहाँ पे हमने अवॉइड कर लिया। तो इसलिए यहाँ पे हमने वॉल्यूम को भी ऐड किया, एक्स्ट्रा हमने फिल्टर डाला ताकि जो ट्रेड मुझे नुकसान दे सकता है, जो मुझे क्लियर आई से भी दिख रहा है कि नुकसान दे सकता है, तो उससे यहाँ पे हम बच सकते हैं। उसके बाद आगे हम और भी अपॉर्चुनिटी खोजते हैं, देखते हैं कि कब आपका क्या हुआ, व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे आया, क्योंकि ये ऑलरेडी क्रॉस करके ऊपर निकल गया और यहाँ पे हमने ट्रेड नहीं लिया। तो अगला अपॉर्चुनिटी हमें खोजना पड़ेगा सेल साइड की तरफ, जब आपका व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे आए और वहां पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो और वो रेड कैंडल व्हाइट लाइन और रेड को क्रॉस करके नीचे आना चाहिए और वहां पे वॉल्यूम भी होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे एक काम हुआ है कि व्हाइट लाइन आपको रेड को क्रॉस करके नीचे आया और यहाँ पे ये कैंडल भी इसके नीचे क्लोजिंग दिया है और यहाँ पे हम वॉल्यूम चेक कर लेते हैं कि वॉल्यूम ज़्यादा है या नहीं इस कैंडल पे। इस कैंडल पे देखेंगे तो वॉल्यूम वापस से आपका ज़्यादा नहीं है, मतलब यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, यहाँ पे भी हम सेलिंग करना अवॉइड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मुझे फिल्टर मिल रहा है, यहाँ पे अगर आप ट्रेड करते तो आपको दो तीन ट्रेड में छोटा मोटा नुकसान हो सकता था, लेकिन हमने वॉल्यूम को ऐड किया और वहाँ पे हमने एस एम ए ऐड कर दिया और वॉल्यूम यहाँ पे एवरेज वॉल्यूम से भी कम है, तो वॉल्यूम कम है तो वहाँ पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। और स्कैल्पिंग में वॉल्यूम ज़्यादा होने का मतलब क्या है कि हमें यहाँ पे मोमेंटम फाइंड करने में आसानी होगी। जब भी वॉल्यूम ज़्यादा होगा मोमेंटम देखने को मिलेगा और हमने डायरेक्शन तो पहले ही पता कर ही लिया और उस डायरेक्शन में मोमेंटम आ गया तो हमें बहुत जल्द अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, जो कि हमने ऑलरेडी देखा था। सिर्फ कुछ मिनटों में मुझे कितना 110 पॉइंट यानी लगभग 5% का प्रॉफिट आसानी से मिल गया था। उसके बाद हम आगे भी वेट करेंगे ट्रेडिंग पोजीशंस लेने से पहले। यहाँ पे क्रॉस करके नीचे गया, फिर देखेंगे क्रॉस करके ये ऊपर जाना चाहिए। अब उसके जस्ट बाद यहाँ पे क्रॉस करके ऊपर निकला और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। आपका क्या व्हाइट लाइन से ऊपर वॉल्यूम नहीं, यानी यहाँ पे भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। उसके बाद वापस से यहाँ पे आपका क्या किया, सेल साइड की तरफ गया और ये कैंडल आपका दोनों लाइन को ब्रेक करके नीचे आया। तो देखते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा है या नहीं है। यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा देखने को नहीं मिला है, तो यहाँ पे भी हम पोजीशंस नहीं लेंगे। अब हम वेट करेंगे कि हमें पोजीशंस कब लेना है। पोजीशंस थोड़ा बहुत मुझे फिल्टर हो गया है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, आपका व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे गया है। और अगर हम कैंडल की बात करें तो कौन सा कैंडल इसको ब्रेक किया है, उसके बाद की बात करें तो ये कैंडल इसको ब्रेक किया, इस कैंडल पे वॉल्यूम है नहीं है। इसके बाद हम अगले कैंडल पे देखते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम हमें व्हाइट लाइन से ज़्यादा दिख रहा है, यानी इस हम इस कैंडल पे क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। ये कैंडल फॉर्म होने के बाद यानी क्लोजिंग के बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद जो भी नेक्स्ट कैंडल जहाँ पे भी ओपन हुआ यहाँ पे हम सेल करेंगे। मतलब यहाँ पे जो मेरा सेलिंग होगा ये होगा आपका 2160 करीब यहाँ पे हम सेल करेंगे। और उसके बाद हम प्रॉफिट कब बुक करेंगे, मैंने जब बोला था कि पोजीशंस लेने के बाद जब आपका व्हाइट लाइन और रेड लाइन वापस से मिल जाए तो वहाँ पे हम अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे, वो आपका इस पॉइंट पे हुआ है। तो यहाँ पे हम लेवल्स देख लेते हैं कौन सा लेवल्स है। यहाँ पे अगर हम लेवल्स की बात करें तो 2150 के करीब है, यानी लगभग आपका कितना पॉइंट हो गया। यहाँ पे भी अगर हम देखें तो मुझे 10 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिल गया, यानी 0.5% का प्रॉफिट यहाँ पे मुझे आसानी से मिल गया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पे आपका व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकला और इस कैंडल पे अगर हम वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम यहाँ पे आपका व्हाइट लाइन से ऊपर है, यानी यहाँ पे हमें बाय पोजीशंस भी इनिशिएट करना है। और इस बाय पोजीशन से एग्जिट कब लेना है, इस पॉइंट पे जब आपका क्या हुआ है, व्हाइट लाइन और रेड लाइन दोनों एक साथ मिल गया है। तो यहाँ पे हम बाइंग किस लेवल पे कर रहे हैं हम देख लेते हैं। बाइंग जो हम कर रहे हैं लगभग आपका 2153 पे कर रहे हैं और वापस से 2160 करीब यहाँ पे हम एग्जिट कर रहे हैं, यानी यहाँ पे भी इस ट्रेड से भी मुझे लगभग 5 से 7 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है, वो भी इंट्राडे में। अब यहाँ पे मुझे मल्टीपल ट्रेड मिल रहा, बीच में मुझे ट्रेड नहीं मिला था, लेकिन यहाँ पे अब मुझे मल्टीपल ट्रेड मिलता हुआ दिख रहा है। अब उसके बाद देखिए क्या हुआ, यहाँ पे आपका व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे गया है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, और इसी पॉइंट पे आपका ये रेड कैंडल क्या किया है, इन दोनों को ब्रेक करके नीचे आया। और इस रेड कैंडल में वॉल्यूम देखें तो एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा वॉल्यूम है, मतलब अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ इस लेवल पे, इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये आपका 2155 के करीब यहाँ पे हम सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और उसके बाद हम प्रॉफिट बुक कहाँ पे करेंगे, जहाँ पे वापस से दोनों लाइन टच करेगा, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। और इस उससे ऊपर पैटर्न जो भी है, जो भी हाईएस्ट पॉइंट है, ये हाईएस्ट पॉइंट है, ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो एसएल हमेशा आपको ऐसे ही डिफाइन करना, और टारगेट प्राइस अगली बार जब भी आपका रेड लाइन या व्हाइट लाइन मिल रहा होगा वहीं पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। अगर आपने बाई किया है तो ऊपर में जहां पे मिल रहा है वहां पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने सेल किया, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। और सेलिंग लेवल की बात करें तो 2155 सेलिंग लेवल था और जो हम प्रॉफिट बुक करेंगे वो 2125 के करीब था, यानी यहाँ पे मुझे कितना पॉइंट का प्रॉफिट हुआ है, लगभग 30 पॉइंट का प्रॉफिट मुझे आसानी से मिलता हुआ दिखा। और अभी तक देख रहे हैं कि मल्टीपल मुझे प्रॉफिट मिल गया, कहीं पे थोड़ा कम कहीं पे थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट मिला। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे हमने एग्जिट किया ट्रेड को। उसके बाद हम वेट करेंगे कि व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकलता है, यहाँ पे ऊपर निकला है। और इसके बाद ये कैंडल भी आपको दोनों को ब्रेक करके ऊपर निकला। और यहाँ पे वॉल्यूम भी देखें तो एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा वॉल्यूम हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे, यानी यहाँ पे हम बाय पोजीशंस लेंगे और बाय जो हम लेंगे वो लगभग आपका 2135 के करीब यहाँ पे हम बाय पोजीशंस ले रहे हैं। और यहाँ पे हम एग्जिट कब करेंगे, दोबारा जब रेड और व्हाइट लाइन आपस में मिल जाएगा, क्रॉस करे या ना करे, जैसे ही मिलेगा हम वहीं पे एग्जिट कर लेंगे। तो ये मेरा एग्जिट पॉइंट हो जाएगा लगभग आपका 2155 के करीब। तो यहाँ पे मुझे वापस से 20 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखा। और यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो ये लोएस्ट पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। ऐसे ही आप सब जगह स्टॉप लॉस सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे भी आप ऐसे ही सेल पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आप सेल करोगे और इस पर्टिकुलर लेवल पे आपको क्या बुक करना होगा, प्रॉफिट बुक करना होगा। और ये जो होगा ये आपका एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम मुझे कितना प्रॉफिट मिलेगा, 3-4 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा, जिसको हम यहाँ पे इग्नोर कर देते हैं। मैं आपको सिर्फ स्ट्रेटजी समझा रहा हूँ, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए। बस आपको ज़्यादा कुछ काम नहीं करना है, बस आपको क्या इंप्लीमेंट करना है, इंडिकेटर्स को इंप्लीमेंट करना है, इंडिकेटर्स को यहाँ पे सेट करना, फिर वॉल्यूम को सेट करना, फिर क्राइटेरिया को फुलफिल करवाना, ज़्यादा कोई उसके बाद कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। फिर यहाँ पे देखिए दोनों आपका एक साथ ही चल रहा है, तो यहाँ पे हम ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे कि कब आपका व्हाइट लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर निकलता है। और यहाँ पे रेड को क्रॉस करके ऊपर निकला है, तो यहाँ पे हम एंट्री करने के बारे में सोचेंगे, देखेंगे वॉल्यूम यहाँ पे ज़्यादा है या नहीं है। वॉल्यूम आपका कम है, अगले कैंडल पे थोड़ा सा वॉल्यूम आया है, व्हाइट लाइन से ऊपर दिख रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ, और यहाँ पे जो एंट्री पॉइंट बनेगा मेरा 2150 करीब एंट्री पॉइंट बनेगा, यानी यहाँ पे हम 2150 पे एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ, यानी यहाँ पे हम बाई करेंगे। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे होगा, अगली बार जब आपका रेड लाइन और व्हाइट लाइन मीट करेगा वो मेरा प्रॉफिट बुकिंग पॉइंट हो जाएगा, लगभग यहीं पे हो गया। और ये जो लेवल होगा ज़्यादा ऊपर नहीं होगा, आपका 2155 के आसपास होगा। तो यहाँ पे भी मुझे 5 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। तो यहाँ पे छोटा-छोटा प्रॉफिट मिलेगा, मल्टीपल प्रॉफिट मिलेगा, जिसमें से आप एक पॉइंट ब्रोकरेज के रूप में हटा सकते हैं, बाकी सारा पॉइंट आपको यहाँ पे रियल टर्म्स में प्रॉफिट देता हुआ दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्या कुछ हुआ, उसके बाद यहाँ पे आपका ये दोनों लाइन वापस से एक साथ चलने लग गया, तो यहाँ पे हम वापस से वेट करेंगे, या नहीं तो यहाँ पे अगर ये क्रॉस भी किया होगा तो थोड़ा बहुत आपको नुकसान हुआ होगा। मैक्सिमम अगर दो ट्रेड ले लें तो यहाँ पे आप 5 पॉइंट नुकसान में होंगे, एक दो पॉइंट का ऊपर नीचे नुकसान होया होगा या फिर मैक्सिमम दस पॉइंट आप यहाँ पे लॉस में होंगे। तो मुझे मल्टीपल प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे थोड़ा बहुत लॉस भी होता है, छोटा छोटा लॉस होता है, उसको हम इग्नोर कर सकते हैं या ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। और प्रॉफिट जो मिलता है मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ यहाँ पे आसानी से दिखता है। उसके बाद हम ट्रेड कब लेंगे, यहाँ पे देखिए white line clear cut red को क्रॉस करके ऊपर निकला और यहाँ पे हम वॉल्यूम चेक करेंगे कि वॉल्यूम ज़्यादा है या नहीं है। तो देखिए इस कैंडल पे वॉल्यूम थोड़ा सा हमें कम देखने को मिल रहा है और इससे प्रीवियस कैंडल पे अगर हम बात करें तो वो भी आपका क्या किया, ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो यहाँ पे देखिए ये भी आपका लगभग इस लाइन के ऊपर ही है और यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो यहाँ पे वॉल्यूम हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसी पार्टिकुलर लेवल पे हम एंट्री करेंगे, यानी मेरा यहाँ पे एंट्री पॉइंट क्या होगा, 2160 मेरा एंट्री पॉइंट होगा। उसके बाद हम वेट करेंगे इस लेवल पे, यानी लगभग आपका होगा 2175। तो यहाँ पे मुझे कितना 15 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख गया है। यहाँ पे हम सिर्फ क्या करेंगे, पोजीशंस जो लिया उसको एग्जिट करेंगे, सेल नहीं करेंगे। सेल करने के लिए हम क्या करेंगे, वेट करेंगे क्लियर क्रॉस होने का, और उसके बाद कैंडल भी क्या होना चाहिए, दोनों को ब्रेक करके नीचे आना चाहिए। और ये काम हुआ है लगभग आपका, अब यहाँ पे हम आ गए फिफ्थ ऑफ जुलाई के डेट में। अभी तक लगभग आपका फाइव डेज में जो भी ट्रेडिंग सेशंस आया होगा उसमें देख सकते हैं हमने कितना मल्टीपल ट्रेड लिया। अब यहाँ पे ये कैंडल पे अगर हम वॉल्यूम को देखें तो वॉल्यूम ऑब्वियसली बात है एवरेज से ज़्यादा, तो यहाँ पे हम सेल पोजीशंस इनिशिएट करेंगे लगभग आपका 2175 के करीब। और एसएल आप, आपको हमेशा से मिल जाएगा, ऊपर में लेवल ये एसएल के रूप में काम करेगा। और प्रॉफिट बुकिंग हम कहाँ के करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, इस लेवल पे टच किया तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे लगभग आपका 2145 के करीब। तो यहाँ पे मुझे 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिला, लगभग आपका डेढ़ परसेंट के करीब यहाँ पे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। थोड़ा बहुत हमें 10 से 15 पॉइंट का नुकसान पीछे हुआ है एक दो ट्रेड में, जहाँ पे लाइन आपका वापस से एक ही जगह पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है, छोटे छोटे ट्रेड में प्रॉफिट यहाँ पे मुझे मिलता हुआ दिखा है। तो ऐसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कहीं पे आपको छोटा छोटा नुकसान हो रहा होगा, लेकिन अब देखिए मुझे यहाँ पे बिग बिग प्रॉफिट मिला है। हम जो सेल एग्जीक्यूट करेंगे यहीं पे सेल एग्जीक्यूट करेंगे और उसके बाद प्राइस आपका देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त आपका 2150 से लेके आपका 2040, यानी लगभग आपका 100 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट, 100-150 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट यहाँ पे मुझे आसानी से मिलता हुआ दिखा है। फिर इसके बाद यहाँ पे बाई करेंगे तो आपको यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट निकलेगा, फिर यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा, फिर यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। तो इस तरीके से आप मल्टीपल ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं और कई जगह आपको बम्पर प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। इस भी पार्टिकुलर पोजीशंस पे देख लें तो यहाँ पे अगर आप एंट्री करेंगे तो यहाँ पे भी आपको ये पूरा का पूरा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। हमें एग्जिट यहाँ पे करना होगा, यानी यहाँ पे मुझे 100 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। बीच में यहाँ पे थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है, फिर यहाँ पे मुझे बिग प्रॉफिट मिलेगा, फिर यहाँ पे आपको छोटा मोटा नुकसान होगा, फिर वो नुकसान की भरपाई आपको यहाँ से हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप मल्टीपल जगह पे ये scalping trading strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे भी देखिए हमें कितना बड़ा प्रॉफिट मिल रहा है, 2070 से ऑल the way price आपका कितना टू वन एट जीरो के करीब गया है, यानी यहाँ पे भी मुझे 100 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा था। तो आपको 3-4 बार तो ऐसा मिल गया जहाँ पे 100 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट मिल गया। बीच में जो छोटा-छोटा प्रॉफिट मिल रहा है वो भी आप कंसीडर कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे मल्टीपल ट्रेड भी देखने को मिल रहा है। तो जो लोग डेली मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं तो वो scalping trading strategy का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपके सामने मल्टीपल ट्रेड लेने का ऑप्शन होगा और उसमें से छोटा-छोटा नुकसान होगा, लेकिन ओवरऑल कोई कोई बड़ा ट्रेड मिलेगा जहाँ पे आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। ओवरऑल अगर हम मंथली बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे आप 10% का रिटर्न आसानी से अपने कैपिटल इन्वेस्टमेंट पे निकाल सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये जो स्ट्रेटजी मैंने आपको बताया ये ऑलरेडी आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पे और भी ढेर सारे एग्जाम्पल हैं, सारे को एक्सप्लेन करूंगा तो वीडियो का लेंथ बहुत ज़्यादा होगा। सो, इससे रिलेटेड अगर कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, उसका आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए ताकि हम इस तरह के और भी trading strategy आपके लिए लाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।